हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे चैनल में। तो दोस्तों, जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं, आज मैं 2 एम एल इंट्रामस्कुलर injection लगाऊंगा इस पेशेंट को। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, तो मैं इसी पेशेंट को लगाऊंगा 2 एम एल इंट्रामस्कुलर injection. तो जैसा कि आप देख रहे हैं, हम इसी बटॉक में लगाएंगे इंट्रामस्कुलर injection. तो सबसे पहले हमें इंजेक्शन साइट को क्लीन कर लेना है। उसके बाद हमें इंजेक्शन साइट पे 90 डिग्रीज के एंगल पर नीडल को प्रिक करना है। नीडल प्रिक करने के बाद उसको पुल बैक करना है, ये कंफर्म करने के लिए कि ब्लड तो नहीं आ रहा। ब्लड विजिबल नहीं होने के बाद हमें स्लोली स्लोली इंजेक्शन को पुल करना है और इंजेक्शन प्रोसीजर को कंप्लीट करना है। तो दोस्तों, इसी तरह से जो है इंट्रामस्कुलर injection प्रोसीजर कंप्लीट हो जाता है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा कि हमारा इंट्रामस्कुलर injection कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद दोस्तों।